हलो स्टूडेंट्स आप कैसे पता करोगे कि आपके वैब साइट में यूजर ने कीबोर्ड से कौन सा बटन प्रेस किया है यहाँ पर heading defined है we can identify your key आप देखो मैं enter प्रेस करूँगा तो message आएगा enter की अगर मैं backspace बटन प्रेस करूँगा तो message आजाएगा backspace की कैसे आप पता करोगे जावा स्क्रिप्ट में एक function create केजिए किसी भी नाम से जैसे मैंने demo के नाम से एक function create किया आप html के complete structure write करके ही coding करेंगे मैंने अधूरा write किया है function की coding करने से पहले आप body में on key up event को pass केजिए on key up event का मतलब है जब keyboard से कोई बटन प्रेस होगा तो क्या होना चाहिए आप इसमें अपने demo function को call केजिए और इसमें parameter pass केजिए event इसका मतलब क्या हुआ आप keyboard का जो भी बटन दबाओगे वो on key up की माध्यम से आपके demo function के अंदर चाहेगा लेकिन कौन सा बटन आपने दबाया है यह तब ही चाहेगा जब आप event parameter यहाँ यूज करोगे इसका मतलब यह हुआ कि आपने demo के अंदर उस event को भेचा है यानकि उस बटन को भेचा है जिसको user ने दबाया होका अब आप इस बटन को यहाँ पे receive किजिए तो receive करने के लिए आप कोई भी नाम यहाँ पे दे सकते हो x, y, z वो as a variable treat होका अब suppose किजिए कि मैं यहाँ पे alert में पास कर दूँ event और इसे alert करूँ तो मुझे क्या मिलेगा कौन सा बटन प्रेस किया गया है उसका एक programmatically name मैं इसके testing करता हूँ आप चरह ध्यान से देखो मैंने अभी एंटर प्रेस किया यहाँ पे programmatically name मिला object keyboard event तो keyboard event का मतलब है keyboard से कोई button को प्रेस किया गया है अब यह कौन सा button प्रेस हुआ है यह पता करने के लिए आपको उस button का key code पता करना होगा key code क्या होता है एक property जिसे आप पता कर सकते हो कि keyboard का जो भी बटन दबाया गया है उसका special number क्या है जो भी बटन आप दबाते हो keyboard का browser उस button का एक number format निकालता है उसे कहा जाता है key code यानि कि enter का एक अलग number होका shift का एक अलग number होका control का एक अलग number होका तो यहाँ पर आपको पता करना होका कि keyboard का जो भी बटन प्रेश हुआ है उसका special number क्या है उसी number को कहेंगे key code simply मैं testing करता हूँ आप जरा ध्यान से देखो मैंने enter प्रेश किया मुझे पता चल गया कि enter का key code होता है 13 मैं backspace प्रेश करता हूँ मुझे पता चल जाएगा backspace का key code होता है 8 मैं caps lock प्रेश करता हूँ मुझे पता चल जाएगा कि caps lock का key code होता है 20 तो जिस बटन को examine करना है पहले आप उसका key code इस माध्यम से पता कर लोगे जैसे अभी मुझे क्या पता चला था enter का key code है 13 तो आप user को कैसे message दो कि enter प्रेश हुआ है simply आप condition पास करो इस प्रकार से अगर key code 13 के equal है तो 13 के equal में key code कब आएगा जब user enter प्रेश करेगा तब क्योंकि enter का key code क्या होता है 13 इस तरह से मैंने condition define कर दिया अगर key code 13 है तो message आएगा enter उसी प्रकार से अगर आपको सब के लिए define करनी है तो सब का key code आप पता करोगे और अगला else if के अंदर define कर दोगे मैं else if में condition define करता हूँ अगर button दबाने के बाद key code आया है 8 तो क्या होगा 8 किसका key code होता है अभी मैंने test किया था आपके सामने backspace button का so आप यहां पर user को message दे तो backspace की तो सब की के लिए बनाना है तो सब की का आप अलगलग करके key code पता कर लो और सबी key code के लिए आप condition define करके अपना coding करो ताकि कोई भी button प्रेश हो तो उसका नाम इस तरह से display हो जाए मैं testing कर रहा हूँ enter दबाऊंगा तो आएका enter backspace दबाऊंगा तो आएका backspace मैं आपको रेकमेंट करूंगा अगर आप advanced पैमाने पे कोई भी language सीखना चाहते हैं हमारी online software engineering course को join कर सकते हैं क्योंकि सभी चीज़े आपको internet पे नहीं मिलती है कुछ चीज़े आपको developers के experience के अनुशार सिखाई जाती है तो जरूरी नहीं कि जो चीज YouTube चैनल पे demo के रूप में प्रस्तूत किया जाता है वो चीज़ आपको internet पे मिल जाए internet की tutorial को follow तब करते हैं जब छोटी छोटी problem solve करना हो लेकिन एक particular way में language को पढ़कर software application, games, website डेवलप करनी है तो ये चीज़ आप internet पे search करके easily नहीं शीख सकते हो ये चीज़ वहाँ से शीखते हैं या उनसे सीखते हैं जो experienced holder है जो काम करते हैं already industry में तो यहाँ जो course आप करोगे software engineering ये industry export के सब्दों में ही आपको शिखाया साइका जिससे आपको idea मिलेगा software website applications को किस तरह से deeply develop करते हैं behind the scenes software programmatically कैसे काम करता है ये पोरी knowledge हो चाहेंगी आपको बहतरी information के लिए आप हमारी website पे visit करे या वीडियो के description को चेक करे वैप इंस्टिट्यूट की वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद